Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 11th स्टैंडर्ड के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है Plant Tissue and इसका एनाटॉमी। आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, इसके पहले के लेक्चर्स हमने देखे थे दोस्तों, एंड उसमें बहुत सारे टॉपिक जो था वो हमारे सेकेंडरी ग्रोथ के ऊपर था, कौन-कौन से टाइप के सेकेंडरी ग्रोथ होते हैं ये सभी चीज़ हमने डिस्कस किया था। Vascular system, secondary growth in plants, फिर उसके कैसे कैसे हमने देखा था कि रूट में कैसा होता है, स्टेम में कैसा होता है, ये सभी चीज़ हमने डिस्कस किया था हमारे प्रीवियस लेक्चर में। अगर आपने नहीं देखा है पुराने वीडियोस तो जाके हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में या फिर वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएगा इसके पहले का लेक्चर्स। तो आज हमारा पांचवा लेक्चर है इसके ऊपर, एंड एक और लेक्चर इसके बाद लेंगे, यानी कि लेक्चर नंबर 6 भी एक और लेकर आ जाऊंगा, जिसमें हम लोग का फाइनली ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से जरूर से देखिएगा। तो सबसे पहले आज का जो टॉपिक है वो आपको याद दिला दूं कि क्या-क्या टॉपिक हम लोग आज पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे पढ़ना एनाटॉमी। एनाटॉमी का मतलब क्या होता है? स्ट्रक्चर है, यानी कि एक तरीके से आप बोल सकते हो कि क्या-क्या जो भी पार्ट होते हैं, जैसे कि आज मैं आपको बात बताने वाला हूं रूट्स के बारे में और स्टेम्स के बारे में, कि जो भी डाइकोटिलेडन प्लांट होते हैं, डाइकॉट प्लांट बोल लो या फिर मोनोकॉट प्लांट बोल लो, इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है रूट का, स्टेम का। लेकिन लीफ का है दोस्तों, हम लोग उसको पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में। आज सिर्फ दो चीज के बारे में बताने वाला हूँ, रूट और स्टेम के बारे में। तो सबसे पहले बात करें डाइकोट रूट के बारे में, ठीक है। तो रूट के बारे में बात कर रहे हैं, उसका स्ट्रक्चर कैसा रहेगा। तो डाइकोट रूट, जैसे कि आपको पता है डाइकोट प्लांट जो होते हैं इसके अंदर क्या होता है, अगर मैं एक स्ट्रक्चर वाइज बात करूं तो डाइकॉट प्लांट क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसके अंदर दो कॉटिलेडॉन प्रेजेंट होते हैं, that's why it is called as the dicot plant. और यहां पे बात करें डाइकॉट प्लांट का रूट की, तो यहाँ पे क्या होता है, डाइकॉट प्लांट के पास होता है टैप रूट, यानी कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रूट प्रेजेंट होता है, टैप रूट प्रेजेंट रहता है। एंड we know that कि टैप रूट में क्या होता है, यहाँ पे एंड में एक तरीके से रूट कैप जो है लगा होता है, जो कि हेल्प करता है सॉइल के अंदर डीपली पेनिट्रेट करने के लिए। इसके लिए ये जो टाइप के प्लांट होते हैं ना, डाइकोट रूट जिसके अंदर होता है, वो काफी मजबूत होते हैं। और इसका जो आउटर मोस्ट लेयर होता है ना, वो सेल का यहाँ पे सिंगल लेयर ऑफ सेल से बना रहता है, एंड साथ ही में इसके अंदर क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एपिब्लेमा बोलते हैं। याद रखना, जिसके अंदर क्या बोलते हैं, सिंगल लेयर ऑफ सेल से बना है, लेकिन साथ में क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं है, इसके लिए इसको क्या कहा जाता है, एपिब्लेमा कहा जाता है। एंड साथ ही में इसके अंदर बात करें रूट हेयर्स भी प्रेजेंट होते हैं। डाइकोट रूट की बात करें, इसके अंदर क्या होता है, रूट हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी होते हैं, आपको याद रखना है। और यूनिसेलुलर होते हैं, यानी कि सिंगल सेल से बने होते हैं, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया कि they are made up of single cells, तो सिंगल सेल से बने होते हैं। एंड एक और चीज है यहाँ पे कि जब भी ये एपिब्लेमा जो है, जो विदाउट क्यूटिकल ग्रो हो रहा था, जब उसकी डेथ हो जाती है यहाँ पे, तो आउटर लेयर जो होता है ना कॉर्टेक्स का, वो क्या हो जाता है, क्यूटिनाइज हो जाता है, यानी कि एक तरीके से आप बोल सकते हो रैप अप हो जाता है, एंड जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सोडर्मिस बोलते हैं। और यही जो यहाँ पे, अ, एक तरीके से एक्सोडर्मिस जो होता है, और इसका जो इनर मोस्ट लेयर होता है ना कॉर्टेक्स का, इसको एंडोडर्मिस बोलते हैं। तो आपको याद रखना, जो बाहर का लेयर है, आउटर लेयर कॉर्टेक्स का, उसको एक्सोडर्मिस बोल रहे हैं, अंदर के लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोडर्मिस बोलते हैं। और यही जो कॉर्टिकल सेल्स होते हैं ना इसके अंदर, वो क्या करता है दोस्तों, फूड एंड वाटर को स्टोर करने का काम करता है। यानी कि जब भी इसकी डेथ हो जाएगी तो इसको एक्सोडर्मिक हो गए या फिर एंडोडर्मिस, जो कॉर्टेक्स के लेयर जो होते हैं वो एक तरह से खाना और पानी जो होता है उसको स्टोर करने का काम करते हैं। याद रहेगा दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बात करें दोस्तों पेरिसाइकल की, तो पेरिसाइकल क्या होता है दोस्तों, इसी में अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, pericycle is present just below the endodermis. तो ये डायग्राम से आपको मैं कुछ बताने की कोशिश करूंगा यहाँ पे कि ये जो आपका लेयर है ये आपको क्या दिख रहा है दोस्तों, ये ऊपर का जो पार्ट है this is known as the root hair, ठीक है, इसको मैं क्या बोलता हूँ, रूट हेयर बोल सकता हूँ। और ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ना दोस्तों, ये व्हाइट वाला ये जो पार्ट दिख रहा है इसी को हम लोग बोलते हैं एपिब्लेमा, जो कि आपका क्या है, बाहर का लेयर है, ठीक है ना, एपिब्लेमा, इसको हम लोग बोलेंगे एपिब्लेमा बोलेंगे। ये वाला क्या होता है दोस्तों, एक्सोडर्मिस, बाहर का लेयर, यानी कि एक्सोडर्मिस हो गया। और एक जो मैंने बोला आपको एंडोडर्मिस, तो वो भी आपको मैं बता दूंगा क्योंकि मेन मेन चीजें हम लोग को याद रखना है। तो ये तो एक्सोडर्मिस हो गया, और वही हम लोग बात करें एंडोडर्मिस की, तो ये जो पार्ट दिख रहा है आपको ब्लैक वाला, this is known as the endodermis, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एंडोडर्मिस बोलते हैं। एंड साथ ही में इसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है। ये वाला जो हो गया आपका फ्लोएम हो गया, और बात करें दोस्तों अंदर के जो पार्ट्स होते हैं, और ये जो इतना हिस्सा आपको दिख रहा है ना, ये वाला पूरा हिस्सा, ये क्या होता है दोस्तों, पूरा का पूरा ये कॉर्टेक्स रीजन है, यानी कि आप लोग का जो लेयर है कॉर्टेक्स के ऊपर वाला पार्ट है, ये वाले पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे, दैट इज एक्सोडर्मिस, और उसके अंदर का पार्ट ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग बोलेंगे एंडोडर्मिस। तो आपको ये फिलहाल के लिए याद रखना है। तो हम लोग वही बात करते हैं पेरिसाइकल की, तो पेरिसाइकल भी आपको बता दूं क्या होता है। तो ये अंदर का जो पार्ट आपको दिख रहा है ना, ये वाला पार्ट, इसको हम लोग बोलते हैं पेरिसाइकल। तो पेरिसाइकल जस्ट किसके बिलो प्रेजेंट है, एंडोडर्मिस के, क्योंकि इसके ऊपर ही ये वाला जो पार्ट था क्या है, एंडोडर्मिस था, और उसके नीचे ही मैंने क्या बोला क्या है, एक तरीके से पेरिसाइकल प्रेजेंट है, जो कि वैस्कुलर बंडल्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। और वी नो दैट कि वैस्कुलर बंडल्स क्या होता है, जाइलम एंड फ्लोएम होता है। तो यहाँ पे ये जो पार्ट दिख रहा है ब्लैक वाला, ये जो पार्ट है this is known as the phloem, and इसके अंदर जाइलम भी प्रेजेंट होते हैं, दो टाइप के, मेटाजाइलम एंड प्रोटोजाइलम। तो ये हो गया मेटाजाइलम, ये हो गया प्रोटोजाइलम भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। और इसका जो सेंट्रल पार्ट होता है ना स्टील का, या फिर वैस्कुलर सिलेंडर जिसको बोल सकते हैं, वैस्कुलर बंडल या फिर वैस्कुलर सिलेंडर जिसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग पिथ। तो ये चीज आपको याद रखना है, जो कि बहुत ज्यादा क्या होता है, नैरो होता है, और किससे बनता है दोस्तों, पैरेन्काइमेटस टिश्यू से बनता है, पैरेन्काइमेटस सेल्स जो होता है उससे बनता है। सीधे, ठीक है। साथ ही में जो कैम्बियम्स की हम बात करते हैं, इसके अंदर ही जाइलम एंड फ्लोएम आपके जो है वो प्रेजेंट रहते हैं, और इसके काफी ज्यादा थिकनेस भी होता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो डाइकॉट जो रूट का जो आपका एक्सप्लेनेशन था ये आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बात कर रहे थे दोस्तों मोनोकॉट रूट के भी। तो मोनोकॉट रूट जैसे कि आपको पता है, तो मोनोकॉट रूट जो होता है ना, इसको मोनोकॉट पहले बात क्यों बोलते हैं, क्योंकि अंदर इसके अंदर सिर्फ एक ही कॉटिलेडॉन प्रेजेंट होते हैं। That's why it is this type of plant is known as the monocot plant. Okay, अब मोनोकॉट रूट की बात करें, ये टाइप के प्लांट्स के पास होता है एडवेंशियस रूट सिस्टम। जैसे कि आपको पता है एडवेंशियस मतलब क्या होता है कि जो सॉइल के जस्ट थोड़े से ऊपर ग्रो करते हैं, ठीक है ना, यानी कि रूट्स जो होता है वो सॉइल के अंदर से नहीं होता है, वो थोड़े से ऊपर से ही ग्रो करना चालू करते हैं। लेट सपोज कोई मेरा प्लांट है तो रूट जो है इसके ऊपर से ही आपको दिखने लगते हैं, एक तरीके से फाइबरस रूट आप बोल सकते हो, एडवेंशियस रूट इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है ना। अब इसके कुछ स्ट्रक्चर्स की बात करें, ये जो होता है अगेन ऊपर की पार्ट जो हो गया that is the root hair, ये आपका रूट हेयर हो गया। एंड इतना जो पार्ट है दोस्तों, ये वाला पूरा का पार्ट पूरा हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको कॉर्टेक्स बोलते हैं। तो अब सबके बारे में एक्सप्लेनेशन दूंगा, लेकिन आपको बता दूं कि कौन सा पार्ट क्या है। ये वाला पार्ट जो है ऊपर का, इसको हम लोग बोलते हैं हमारा टॉप मोस्ट या फिर आउटर मोस्ट लेयर, जिसको हम लोग बोल सकते हैं एक तरीके से एंडोडर्मिस, सॉरी इनर लेयर होता है, ये हमारा क्या होता है, एंडोडर्मिस होता है। एंड साथ में आपके अंदर वाले पार्ट हो गए फ्लोएम, फिर इसका मिडल पार्ट जो होता है आपको पता है, बीच वाले पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, पिथ बोलते हैं, P I T H pith बोलते हैं। ये सभी चीज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है ना। और ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग पेरिसाइकल बोलेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा नजर डालते हैं। तो जैसे कि मैंने बोला कि जो हमारा मोनोकॉट होता है वो बहुत ही एडवेंशियस रूट सिस्टम प्रेजेंट होता है इसके अंदर, साथ ही में इसके पास छह जाइलम बंडल्स प्रेजेंट होते हैं। तो सिक्स जाइलम बंडल्स प्रेजेंट होते हैं, इंक्लूडिंग प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम, ये सब प्रेजेंट रहते हैं। बट इसमें एक चीज है कि सेकेंडरी ग्रोथ इसमें एब्सेंट है। जो हमें सेकेंडरी ग्रोथ देखने मिल रहा था डाइकॉट प्लांट में, लेकिन इसमें क्या है, सेकेंडरी ग्रोथ जो है एब्सेंट माना जाता है। और पिथ जो होता है इसके अंदर का जो पार्ट होता है दोस्तों, वो क्या होता है, middle part, that is well develop, थोड़ा सा बड़ा साइज में होता है। आपको डायग्राम में भी दिखाने की कोशिश किया था कि ये जो अंदर का पार्ट है वो थोड़ा सा बड़े साइज में होता है, यानी कि वेल डेवलप है एंड साथ ही में लार्ज इन साइज है, ये आपको याद रखना है। क्लियर है दोस्तों? तो यही था छोटा सा टॉपिक जो कि हमारा मोनोकॉट एंड डाइकॉट रूट के बारे में बताया था। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि स्ट्रक्चर ऑफ रूट जो था, ठीक है ना, मोनोकॉट का रूट का एनाटॉमी और डाइकॉट रूट का एनाटॉमी आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात कर लेते हैं स्टेम की। तो सबसे पहला जो टॉपिक पढ़ना स्टेम में वो है डाइकॉट स्टेम, यानी कि ऐसा प्लांट जिसके अंदर दो कॉटिलिडन प्रेजेंट है, डाइकॉटिलिडनस प्लांट जिसको बोलते हैं, उसका स्टेम का स्ट्रक्चर किस प्रकार है, एनाटॉमी किस प्रकार है। तो जो डाइकॉट स्टेम होता है वो जनरली क्या होता है, सॉलिड होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना, कड़क होता है, खोखला नहीं होता है एक तरीके से, यानी कि सॉलिड स्टेम होता है। और इसके अंदर के स्ट्रक्चर्स की बात करें, जो ट्रांसवर्स सेक्शन होता है ना, अगर टीएस सेक्शन जिसको हम लोग बोलते हैं, ट्रांसवर्स सेक्शन, जब इसको हम लोग कट करेंगे ना ट्रांसवर्सली, यानी कि परपेंडिकुलर अगर कट करेंगे डाइकॉट स्टेम को, तो उसके अंदर कौन कौन से पार्ट कंसिस्ट करते हैं वो हम लोग को देखना है। तो सबसे पहले बात करें कि एपिडर्मिस जो होता है ये सिंगल होता है इसके अंदर, यानी कि सिर्फ एक ही लेयर से बना होता है, एपिडर्मिस सिंगल होता है। और साथ ही में इसका जो आउटर मोस्ट लेयर होता है ना वो प्रेजेंट होता है मल्टी सेलुलर आउटग्रोथ के साथ, यानी कि इसके अंदर क्या हो रहा है, एक तरीके से आउटग्रोथ हो रहा है बाहरी रूप से, बाहर की तरफ से, एपिडर्मिस की तरफ से ये क्या हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है इसका, और वो ग्रोथ को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्राइकोम्स बोलते हैं। ये चीज आपको याद रखना है। और यहाँ पे आउटर सरफेस जो होता है एपिडर्मिस का, उसकी तरफ से ये ग्रो करना शुरू करता है। और वही हम लोग कॉर्टेक्स की बात करें तो कॉर्टेक्स जो है दोस्तों जस्ट प्रेजेंट रहता है। तो कॉर्टेक्स जो होता है दोस्तों it is just present below the epidermis, यानी कि जो आपका एपिडर्मिस का लेयर होता है उसके जस्ट पहले यहाँ पे नीचे प्रेजेंट होता है कॉर्टेक्स। एंड उसके क्लासिफिकेशन के हिसाब से बात करें तो ये तीन चीज में क्लासिफाइड होता है, कैटेगराइज होता है। पहला होता है हाइपोडर्मिस, दूसरा होता है जनरल कॉर्टेक्स एंड तीसरा होता है एंडोडर्मिस। तो ये तीन लेयर के अंदर वो क्लासिफाइड होता है। और वही बात करें जो आपका हाइपोडर्मिस होता है वो आपका आउटर लेयर होता है, कॉर्टेक्स की बात करें तो वो आपका मिडल लेयर हो गया, एंड जो एंडोडर्मिस होता है वो इनर लेयर होता है, तो अंदर की तरफ का लेयर होता है। तो क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये जो डाइकॉट स्टेम है आपको क्लियर हो गया होगा। और थोड़ा सा चर्चा करें तो जो स्टील होता है इसके अंदर जो प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, एक सेंट्रल कोर टिश्यू होता है जो कि तीन हिस्सों में कैटेगराइज किया हुआ है, पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल और पिथ, ठीक है। और वही हम लोग बात करें कि पेरिसाइकल जो होता है वो आउटर मोस्ट लेयर होता है वैस्कुलर सिस्टम का, जो कि हमारे एंडोडर्मिस और वैस्कुलर बंडल्स में प्रेजेंट होता है। और बहुत सारे एग्जांपल्स अगर हम लोग कंसीडर करेंगे, सनफ्लावर का एग्जांपल ले लो, चाहे हिबिस्कस का एग्जांपल ले लो, ऐसे जितने भी टाइप के प्लांट्स होते हैं ना, हर एक का एग्जांपल्स अगर कंसीडर करोगे तो आपको पता चलेगा। और वही इसके अगर वैस्कुलर बंडल्स की बात करें तो वैस्कुलर बंडल जो होता है इसमें कॉन्जॉइंट होता है, यानी कि एक साथ जुड़ा हुआ रहता है, वैस्कुलर बंडल ओपन होता है, और साथ ही में इसके अंदर क्या होता है, प्रोटोजाइलम प्रेजेंट होता है। एंड वही बात करें वैस्कुलर बंडल्स की तो साथ ही में ये एक रिंग जैसा फॉर्मेशन होता है और हर एक के पास जाइलम फ्लोएम और कैम्बियम जो है वो प्रेजेंट होता है, और पिथ जो होता है it is present in the centre. Centre में बीचों बीच, जैसा आपने डायग्राम में भी देखा है दोस्तों, तो पिथ जो होता है वो सेंटर में बीचों बीच प्रेजेंट होता है, और वो किससे बना होता है, पैरेन्काइमेटस सेल से बना हुआ होता है। तो ये तो बात हो गया हमारा डाइकॉट स्टेम के बारे में। एग्जाम्पल्स आप जो भी कंसिडर करना चाहते हो कर सकते हो। ओके, अब एक और चीज की बात कर लेंगे जो है कि है हमारा मोनोकॉट स्टेम। तो अगेन मोनोकॉट प्लांट जिसके अंदर सिंगल कॉटिलिडन प्रेजेंट होते हैं, तो उसका स्टेम की अगर बात करें तो ये जो टाइप का एपिडर्मिस होता है ना, इसके अंदर हम बात करें तो इसके अंदर ट्राइकोम्स प्रेजेंट नहीं होता है। इसके पहले जो मोनो, अ, डाइकॉट स्टेम देखा था उसमें ट्राइकोम्स जो था वो प्रेजेंट था, करेक्ट है। तो वो आपने देखा था तो ट्राइकोम्स उसके अंदर प्रेजेंट था, लेकिन इसके अंदर अगर बात करें हम लोग जो मोनोकॉट होता है इसके अंदर ट्राइकोम्स एब्सेंट होता है, और वैस्कुलर बंडल्स जो होता है वो बहुत सारे होते हैं, साथ ही में अलग अलग दिशाओं में स्कैटर हो जाते हैं जिसमें कॉन्जॉइंट भी होता है, एंड साथ ही में it is surrounded by the sclerenchymatous bundle sheet, यानी कि जो स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू जो होता है उसके साथ में घिरा हुआ रहता है, सराउंडेड होता है। पिथ इसमें एब्सेंट होता है। नॉर्मली डाइकॉट स्टेम में देखा था तो पिथ प्रेजेंट था, सेंटर में लार्ज भी था, लेकिन इसमें पिथ एब्सेंट है, और साथ ही में इसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ जो है वो भी नहीं होता, यानी कि secondary growth is also absent. Clear है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको समझ में आएगा। काफी छोटा छोटा टॉपिक से देखा जाए तो डाइकॉट मोनोकॉट स्टेम, तो आपको इसी प्रकार से बस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। जब भी आपका एग्जाम आएगा तो आप इसको नोट्स के फॉर्म में भी लिख सकते हो, बहुत ज्यादा आपको हेल्प मिलेगा। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको समझ गया रहेगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आज का लेक्चर हम यहीं पे स्टॉप करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंटली हमने पढ़ा, चार चीज पढ़ा है दोस्तों। एनाटॉमी हम लोग पढ़ने वाले थे रूट का, स्टेम का एंड लीव्स का, लेकिन आज सिर्फ चार चीज पढ़ा है। एक तो सबसे पहले हम लोग हम लोग ने मोनोकॉट एंड डाइकॉट का यहाँ पे रूट सिस्टम देखा, फिर उसके बाद हमने मोनोकॉट एंड डाइकॉट का स्टेम सिस्टम देखा, स्टेम का एनाटॉमी देखा, और एक चीज बची है दोस्तों पढ़ना हमें जो कि है लीव्स का हमें एनाटॉमी पढ़ना है, बोथ डाइकॉट का एंड मोनोकॉट का क्या होता है वर्टिकल सेक्शन, ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन आज नहीं, हमारे अगले लेक्चर में। तो बस आपको एक लेक्चर का और इंतजार करना, यानी कि अगला लेक्चर जब लेके आऊंगा लेक्चर नंबर सिक्स, उसमें हमारा ये जो चैप्टर है टोटली कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लिए thank you so much for watching this video. उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा ये लेक्चर आपको पसंद आया एंड बहुत सारी चीजें आज सीखने मिली आपको। तो कैसा लगा है ये भी हमें प्लीज कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों, थोड़ा भी यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.